सम्तल की व्याप्तक रूप में समीकरन देखने के बाद आज हम देखने जा रहे हैं अंत्यखन रूप में सम्तल की समीकरन तो समतल का अंत्याखंट रूप में समेकर हम डिस्कस करेंगे माना कि हमारा जो समतल है वो अक्सक्सिस Y-axis Z-axis को A, B और C अंत्याखंट पर करता है यानि अक्सक्सिस पर A अंत्याखंट जो लंबाई है A लंबाई का अंत्याखंट काड़ता है y axis पे b लंबाई का अंतराखन काड़ता है z axis पे c लंबाई का अगर अंतराखन काड़ता है तो हमारी अंतराखन रूप ने समतल की तो समीकर्ण होगी आपके पास y upon d plus z upon c equal to 1 ये हमें सिद्ध करना है ये सिद्ध करने के लिए हमने समतल की व्यापक रूप के समीकर्ण है और इस केस में ये जो हमारा समतल है आप देख सकते हैं ये जो समतल है आपके पास x y और z तो अक्सक्ष इसको जिस a point पे cut कर रहा है जिसके निर्दे सांग a 0 0 a इसका अंतराखन है जहांपी इसको cut करेगा y पे 0 b 0 अगर ये point b है c पे 0 0 c और ये सारे point इस समतल पर है तो point a समतल को satisfied करेगा तो ये जो समीकर्ण a हमने देखी है तो बिंदू a जो है a a बिंदू जिसके निर्दे सांग a 0 0 है वो इस समतल को अगर संतुष्ट करता है तो ये बन जाएगा हमारे पास a और ये सब 0 बन जाएगा plus d equal to 0 और यहांसे अगर हम a find करें a equal to होगा minus d upon a बिंदू b जो है आपके पास 0 b 0 वो भी आपका समतल को संतुष्ट अगर करेगा तो ये 0 होगा आपके पास b की में अगर हम value put करें तो y की जोगा होगा b plus d equal to 0 यहांसे b अगर हम निकालें तो बन जाएगा minus d upon b c जो point है 0 0 और c और ये भी अगर हम point देखें तो ये भी इस मानक समयगण को अगर संतुष्ट करता है तो ये 0 ये भी 0 c z तो c z तीजगा रखेंगे अपन small c plus d equal to 0 तो c जो निकल के आया आपके पास वो बनेगा minus d upon c तो आप देख सकते हैं कि a, b और c का ये मान हम समयगण की मानक समयगण में अगर रखते हैं यहां पर अगर हम इसको रखते हैं तो एक ही जगर रखा आपने minus d upon a x minus d upon by minus d upon c z और plus d equal to 0 यह आपके पास समयगण बनती है और इसी समयगण को आगे अगर हम solve करें तो आप देखेंगे कि minus d से पूरी समयगण को अगर हम divide करें तो minus d से अगर हम इस पूरी समयगण को अगर divide करते हैं तो यह बन जाएगा आपके पास x upon a y upon b z upon c minus 1 equal to 0 और x upon a plus y upon b plus z upon c equal to 1 तो यह हमारे पास समतल का अंताखंड रूप में समयगण है तो किसी भी समयगण आप देखेंगे x upon a a जो है वो a लंबाई का अंताखंड यह x अक्सिस पे कट करते है b लंबाई का अक्सिस y पे c पे आप z x इस पे c लंबाई का अथा कट कट करता है तो आप इससे related अगर हम एक सवाल को consider करें तो आप देखेंगे कि हमने यह आप एक सवाल देख लेते हैं कि किसी भी मानक समयगण को क्या हम अंताखंड रूप में बदल सकते हैं तो 3x, suppose कि हमारे पास एक समयगण है 3x minus 4y plus 2z equals to 12 यह हमारे पास एक मानक समयगण है उसको अंताखंड रूप में बदलिए तदा इसके अंताखंड अक्सिस के जो आपके अक्सिस पे जो इसके a, b, c हैं एक्स अक्सिस को इसका अंताखंड रूप में किस लेंग पे कट करता है y-axis पे कितना और z-axis पे कितना उसकी लंबाई भी निकालिए तो यहाँ पे हम a, b, c भी हमें यहाँ पे निकालनी है तो काटेगे जो अंताखंड भी हमें ग्याद करना है तो यह समीकर्ण आपके पास अगर हम समीकर्ण की तुल्णा करें x upon a plus y upon b plus z upon c equal to 1 से तो हमें यहाँ पे बनाना है 1 तो पूरे को 12 से डिवाइड किया तो यह बन गएगा हमारे पास equal to 1 इसको हम simplify करेंगे तो x upon 4 y upon 3 z upon 6 equal to 1 compare करेंगे उसके साथ a equal to 4 b equal to 3 और c equal to 6 तो आप देख सकते हैं यह इसका अंत्रखंट रूप में समीकर्ण है और a, b, c जो है आपके पास इसके काटे के अंत्रखंटों की लंबाई है इसके बाद देखेंगे हम next समीकर्ण तोपिक है हमारे पास सम्तल का अभिलम रूप में समीकर्ण सम्तल का सम्तल का अभिलम रूप में समीकर्ण सम्तल का अभिलम रूप में समीकर्ण हम देखते हैं तो देखें सम्तल का अभिलम रूप में समीकर्ण देखने के लिए हमने यहाँ पे कुछ consider कर लेते हैं आप देखेंगी कि यह हमारे पास ak expressive है यह y-axis है यह आपके बास j-axis है उस case में अगर देखें तो यहां पे हैं हमारे पास थे प्लेवट है यह सम्तल है हमारे पास इस कि अगर दे दिखा ऐसे अगर यह on देखें तो ओ and जो है वो समतल से लंबत है मूल बिंदू से समतल पर खिंचा गया लंब है तो ओ एन जो ओ एन समतल से जब मूल बिंदू से मूल बिंदू से समतल पर खिंचा गया लंब है समतल पर खिंचा गया लंब है O N मूल बिंदू से समतल पर खिंचा गया लंब है और इसको हम O N सदिस में भी convert कर सकते हैं लेकिन उससे पहले आप देखेंगे उस समतल से मूल बिंदू से जो लंब खिंचा गया है उसकी लंबाई इसकी जो लंबाई है वो हमने P ली है इसे के साथ इस समतल पर कोई एक बिंदू R या बिंदू P हमने यहां पर consider किया है और इस P का मूल बिंदू के साब पर जो इस्ततिस सदिस है वो आपका R सदिस है तो आपने कोई बिंदू P यहां पर लिया जिसका इस्ततिस सदिस इस्ततिस सदिस R सदिस है N-CAP N-CAP जो है आपके पास N-CAP सम्तल के लंवट 21 सदिस तो सम्तल के लंवट जो सदिस लिया था N-CAP सम्तल के लंवट 21 सदिस है सम्तल के लंवट 21 सदिस तो आप देख सकते हैं कि जो 21 सदिस है सम्तल के लंवट वो आपका on दिसा में है, on दिसा में, जो वेक्टर है on सदिस, उसी की दिसा में ही n-cap, सम्तल के लंबवत एक 21 सदिस है, तो अगर हम यहाँ से कुछ चीज़ हैं के डिसकस करें, तो on सदिस अगर मैं निकालता हूं, तो दिए, on सम्तल के लंबवत है, और किसी भी सम्तल के जब हम लंबवत कंसीडर करते हैं, तो उसका जो 21 सदिस है, वो n-cap है, और मेरे को 21 सदिस पता है, और इस सम्तल की वूलबिन दूशे दूरी जो p है, तो on सदिस होगा, वो होगा pn-cap, यह हमरे पास equation first, सेकिन्द जो हम देखेंगे, n-p-cap, जो इस सम्तल के सदिस है, तो p का इस्तति सदिस minus n का इस्तति सदिस, और वो है आपके पास pn-cap, यह हमरे पास सम्तल नमबर 2 है, तो सम्हिकर एक और सम्हिकर दो, हमने यहाँ पर फाइंड किया, अब देखोंगे, on सदिस सम्तल के लंबवत है, n-p सदिस सम्तल परिस्तित है, तो यह दोनों सदिस एक दूसरे के लंबवत है, तो उस case में अगर आपन देखेंगे, आप देखेंगे कि n-p सदिस dot on सदिस equal to 0 होगा, n-p सदिस की value हास से हम देखेंगे, r सदिस minus pn-cap dot pn-cap equal to 0 होगा, तो r सदिस dot pn-cap minus pn-cap dot pn-cap equal to 0, इसको आप देखेंगे, r सदिस dot pn-cap equal to p square n-cap dot n-cap, और यह आप देखेंगे, इसकी value 1 होगी आपके पास, r सदिस dot pn-cap, यह पी से इसको divide कर देखेंगे, p square divided by p, r सदिस dot n-cap equal to p, यह आपके पास सम्तल का अभिलंब रूप में समीकरण है, तो सम्तल का अभिलंब रूप में समीकरण हमने यहां से निकाला है, और भूत जहांसा में देखने हैंगे, जो रुटता सबसे पहले पतावरजी में, जो p क्या है, तो सम्तल की मूल बिंदू से जो दूरी है, वो आपके पास p है, n-cap क्या है मेरे पास, गोल बिंदू से जो सम्तल पर हमने लम डाला है, उसका उस दिशा में 21, वह भीलंब रूप में समीकरण हमने यहां से निकाला है तो समीकरण को हम ठोड़ा से और एक्टेंट करें, तो आप देखेंगे कि सर अगर ये तो n सदिस है n कैफ है इसको अगर मैं on सदिस में अगर मैं ये को बदलना हो तो आप कुछ नहीं करेंगे r सदिस dot n कैफ को अगर मैं भाग दे देता हूं उसके मापांक से मापांक से अगर मैं भाग दे देता हूं तो यह आप जानते हैं कि कोई हमारे पास क्या बन जाएगा आपको पता ही n-cap जो होता है वो n-vector upon n-cap जो होगा मेरे पास तो value of n-cap, n-cap जो होगा वो n-vector में अगर magnitude के डिवाइट करता हूँ तो n-cap होगा यहां से अगर n-vector निकालें, n-vector जो होगा वो होगा आपके पास n-cap और उसका magnitude यह हमारे पास बनेगा तो उस case में यहां से आप देख सकते हैं कि r-sadis जो होगा आपके पास r-sadis जो होगा हम यह consider नहीं करेंगे, हमारे पास equation थी r-sadis n-cap equals to p था आपके पास n और यहां से अगर आपन देखें तो n-cap जो है आपके पास, वो है n-vector upon n-cap, यह है हमारे पास तो n-cap की जो value होगी हमारे पास, वो होगी आपके पास n-vector upon तो यहां से हम लिखेंगे r-vector dot, इसकी जगे हम लिखने वाले हैं n-vector upon magnitude of y, यह आपने पास बनागा p उस case में अगर आपन देखें तो r-vector dot, यह बन जाएगा n-vector equals to p, n-magnitude of n-cap, और यह बन जाएगा r-vector dot n-vector, और यह आपका होगा q तो q की जो length है आपके पास, जो q निकल के आया है, तो q जो है वो है आपके पास p, magnitude of n-vector, और यहां से अगर में पो p find करना है, तो q जो length आई है उसको अगर magnitude से अगर मां divide करता हूँ, तो उस case में मुझे p मिलेगा, तो इस तरीके से अगर आपन देखें, तो यह हमारे पा पास r-vector dot n-cap equals to p, equation of normal, समतल का अभिलम रूब में समिकरन, तो समतल का अभिलम रूब में समिकरन में n-cap जो था, वो on की दिसा में 21 सधिस था, p उसकी दूरी थी, समतल की मुलबिंद उसकी दूरी थी, और उसी case में अगर इस समिकरन को अगर आप देखें, तो n सधिस, मेर पी और पी जो है वो समतल से उस बिंदू की दूरी है, अब हमें से समन्दित कुछ प्रोब्लम को यहां पे हम डिसकस करने वाले हैं, तो यहां पे हम एक प्रोब्लम कर देखें, समतल का सधिस हमें करन जो गूल बिंदू से 7 इकाई दूरी पर है, तो आई-कैप इसकी अभ सम्तल का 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 सम्तल क Q जो है वो हमारे पास Q को अगर हमें N सदिस के मापांग से अगर हम इसको डिवाइड करते हैं तो उस case में हमें इस समतल की मूल बिंदू से और जो दूरी है वो हमें उसमें मिलती है P प्रोडम है हमारी समतल का सदिस समीखन ग्याद कीजिए जो मूल बिंदू से 7 इकाई दूरी पर है तो यहां से अगर देखें तो P जो है वो आपके पास 7 इकाई दूरी पर है तो समतल की समतल की अबिलम रूप में समतल का सदिस समीखन हम ग्याद करें तो समतल की समतल की समतल dot n cap equal to p था अमारे पास और वो n cap इस सदिश से अगर अपने निकालें तो हमें पता इकाई सदिश हैं किसी भी सदिश में अगर उसके मापांक का अगर हम भाग दें तो 6 i cap plus 3 j cap minus 2 k cap है मापांक का अगर भाग देंगे तो उझेगा 36 plus 9 plus 4 n cap equals 2 बनेगा 6 i cap plus 3 j cap minus 2 k cap अपन में जो है आपके पास ये बन जेगा आपके पास 7 ये बन जेगा 7 तो n cap जो बना है हमारे पास तो r सदिश dot n cap है आपके पास 6 i cap plus 3 j cap minus 2 k cap अपन 7 equal to p जो है वो 7 है आपके पास तो r सदिश dot 6 i cap plus 3 j cap minus 2 k cap equal to 49 ये हमारे पास समतल का सदिश समीकरन है और यहाँ पे यहाँ पे देखिए n cap जो है हमें ये जो सदिश दियावा था तो ये अबिलम सदिश दियावा था इकाई सदिश हमें उसको परिवर्टित करके वहाँ पे लिखना था इससे समंधित जो